Town Labogen students, नवभार्टी परिवार में आपका स्वागत है आज का टॉपिक है रहाना पाठ्थे क्रम पाठ्थे क्रम में मैं आज आपको पाठ्थे क्रम के तत्व और विशेस्ताओं के बारे में बताओंगी जैसा हम कहते हैं कि जब हम किसी चीज को ग्रहन करते हैं तो उस चीज़ को ग्रिमिन करने से पहले हम उनके तत्व यानि कि हम यह जानते हैं यह जानना चाहेंगे कि उसमें ऐसे कौन से तत्वों का समावेश होता है कि वो हमारे लिए सही रहे या हमारे लिए लागदाइब हैं जैसे हम कहते हैं कि भोजन को जब हम कोई भी भोजन करते हैं जब जिस समय हम भोजन करने बैठते हैं या हम किसी चीज़ को खाते हैं तो हम सबसे पहले हम यह जाते हैं या हम यह पता करते हैं कि इस भोजन में ऐसे कौन से तत्वों का समावेश है जो हमारे शरीद के लिए ल या उस कार्य को हम करने से हमारे किस उद्धेश्यों की प्राप्ति होती है या इकार्य किस तरह से हमें पूरा होता है तो वो सब हमारे इस तत्तों पर निर्भर होता है कहते हैं कि तत्तों हमारे लिए जिस तरह से भोजन में आवशक होता है उसी तरिके से कत्तो का समावेश हमारे प्रत्तय कारिय में होता है, अब यहाँ पर पworत्छे करण am lane, परम करके सरुन करें ता हम आफ़ेश हमें कों से तक्तो को समावेश होता है जिसने यहीं इसका निर्मान की प्रक्ख्रिया तो में आपको नेक्स फिडियो में बताउंगी इसमें सबसे पहले पाठी क्रमके मिश्य की विशेस्ता हों के बारे में मैं आपको कुण रूप से अध्यार करवाऊंगी तो इसमें सबसे पहले हैं हमारे पाथ्टिक्रम के तत्वत जो की फस्त है हमारा सिक्षन का उद्देश्य है यानि कि हम जब कोई कारिये करते हैं तो सर्प्रतम हम यही करते हैं कि कार्य करने के पीछे हमारे पास कोई ना कोई रिजन होता है कोई ना कोई हमारा उद्देश्य होता है तो जो कारण होता है उसकारी को करने के पीछे वो हमारा उद्देश्य बन जाता है और जब तक हमारे पास कारण नहीं होगा तब तक हम उसकारी को करने की कोशिश नहीं करेंगे और वो कारण ही हमारा उद्देश्य बन जाता है अर ठाठ हमारा लक्ष बन जाता है तो उसमें सब पता में हमारा टापिक है सिक्षन के उद्देश्य तो हम देखते हैं कि पाठ्टे क्रम जो सबसे पहला तत्व होता है पाठ्टे क्रम का वो होता है सिक्षन का उद्देश्य यानि कि सिक्षन के उद्देश्य कि वो पाठ्टे क्रम ने किस तरीके से अपने सिक्षन के उद्देश्य को पूरा करवाता है ये पूरे पाट्टे क्रम कर निर्वर होता है कि जो सिक्षन की क्रिया चल रही है कि जो कि हम सीखना चा रहे हैं जो सिक्षन क्रिया तीचर हमें करवाते हैं और स्टूडेंट जिसे सीखता है उस क्रिया को हम आगे किस तरीके से बढ़ा सकते हैं या कहें तो उसको किस तरह से विकास सिल बना सकते हैं, उसे कौन से गती प्रदान कर सकते हैं, कौन सा अगार प्रदान कर सकते हैं, यह सारा हमारे उद्धेश्य में चुपा हुआ रहता है, क्योंकि अगर जो पाठी क्रम हम लेना चाह रहे हैं, अगर वो पाठी क्रम हमारा आ सब्रत्र उसके सिक्षन उत्देश से अर्थार उसके टीचिंग एम को पूरा करता है कि हम जो पढ़ने जा रहे हैं जिससे संबंदित हम घ्यान प्राप्त करें हैं वो हमें हमारे लक्षों के प्राप्ति करवाता है या नहीं अर्थार यह हमारे सिक्षन को गती प्रदान भी करता है और जो उद्देश्य हम सिक्षन का ले रहे हैं उसे हमें पूरा भी करवाता है सेकिंड है हमारा अनुदेश्नात्मर प्रारू जिसे हम कह सकता है इस्ट्रेक्शनल प्रारू स्ट्रेक्चर यानि कि जो हमारा निर्देश करने का होता है कहते हैं कि जब हमारा उद्देश्य हम उसे आगे बढ़ा रहे हैं तो उस उद्देश्य का किस तरीके से आगे बढ़ाना है यह हमारा अनुदेशन में सिखाते हैं हमने यह भी कहा है कि अनुदेशन होता है अनुदेशन हम किस किस के मादब से एक तरीके से हम कहें तो सिक्षत भी छात्र के लिए एक अनुदेशन होते हैं क्योंकि वो उनको मार दर्शन देते हैं वो उनको दिशा निर्देश देते हैं तो इंस्ट्रेक्शन में क्या आता है दिशा निर्देश देना उन्हीं निर्देश करना तो जब यहां मुद्देश्य बना रहे हैं तो मुद्देश्यों को पूरा किस तरीके से करना है उसके हमें किन-किन कहते हैं कि हमारी वो विधियां वो सायक सामग्रियां यह सब इन चीज़ों का वर्णर अनुदेशन में होता है कि जिन जिन सायक सामग्रियों के द्वारा और जिस विधी के द्वारा हम इनकी स्प्राप्ति कर रहे हैं सिक्षन का वो हमारा अनुदेशन में हमार मौडल हमारा जो ब्लैक बोर्ड यह सब हमारी अनुदेशन सामग दिया है तो यह कहता है कि अनुदेशन आतना प्रावू यह हमें दिशा निदेशित करते हैं कि हमें यह कारिय किस तरीक से करना है जो कारिय हमने यहां उदेश्य लेकर कि हमने जो कारिय यहां निश्यत किया है जो उदेश्य हमने बनाया है उस उदेश्य को कारिय का उदेश्य है जो उदेश्य हमने यहां बनाया है उसे किस तरीके से पूरा करना है किस तरह से पूरा करना है यह हमारा अनुदेशन आत्मग में आता है उसमें हमारी सायक सामगरि और विदियो जो भी हम मैठर काम में लेते हैं ये हमारी इस अनुदेशनात्मत में हमारे काम आते हैं ये हमें गिशा निर्देश होता है और ये निर्देश भी हमें लेते हैं यहाँ पर हम कहते हैं कि हमारा सौर प्रफम जो निर्देशन होते हैं अनुदेशन होता है वो हमा हमारे सिक्षक के मार्द्यम से होता है यह हमारे सिक्षक के मात्यम से होता है मिक Lynde कि सामगरिकंदों के दौररा किन गणिय两具 दोरा हमें के पूरा करना है यह परापता है और अध्यापक हमें उसी पार्टिक्रम से निर्धारित का पार्टिक्रम से पर आधारित हमें वो दिशा निर्देश देते हैं कि हमें ये काड़े किस तरह से करना है तो पार्टिक्रम हमारे दिशा निर्देश करने के लिए हमारे लिए बहुत महतुपोर है क्योंकि जब तक हमें पार्थिक्रम में उस दिशानिदेश के बारे में पता नहीं रहेगा हम कोई भी सामगरी प्रियोग में नहीं ले सकते हम कोई विध्या काम में नहीं ले सकते तो इन सब का ज्यान हमें हमारा पार्थिक्रम करवाता है हम कह सकते हैं कि अनुदेशनापना प्रारुप में पाथिक्रम की एहम भूमिका होती है थाड़े हैं हमारा मुल्यानकन हम देखते हैं कि जब हम जिस कारिय को करते हैं उस कारिय का हमारा मुल्यानकन करते हैं कि वो कारिय हमारा किस तरीके से सब्बन हुआ है यह हमारा मुल्यानकल में हमें पता चलता है यह हम कहें तो मुल्यानकल से हमें यह पता चलता है कि हमारा कारिय कितना पूरा हुआ है किस तरीके से पूरा हुआ है या उसका प्रभाग क्या है यह पूरा हमारा मुल्यानकल में होता है अगर इस मुल्यानकल में अगर कही ना कही कोई कमी रह जाती है तो हम पुने यही हमारी प्रिक्रिया वापस स्टार्ट करते हैं तो मुल्यांकर हमारे उद्देशे और हमारे प्रारूत की अंतिम प्रिक्रिया होती है इसके माध्यां से हमें हमारे पाठ्टे करम का प्रभाव पता चलता है कि हमारे जो पाठ्टे क्रम में अगर हमने जो ये सारी हिधिया काम में नहीं है ये सारी प्रक्रिया होने काम में नहीं है तो इसके बार में हमारा मुल्यांकन क्या होता रहे अगर हमारा मुल्यांकन सही आता है तो ठीक नए तो हम यही प्रक्रिया कुने करते हैं मुल्यानकन के बार में आता है हमारा प्रस्क पोशन यानि कि जब भी हम कोई कारिय करते हैं तो उसका हम क्या दोते हैं फीड़वेक तो फीड़वेक हमें मिलता करें मुल्यानकन के बार यानि कि फीड़वेक किसे प्रभावी होता है मुल्यांकन से यह मुल्यांकन से प्रभावी होता है अधार हम यह भी कह सकते हैं कि यह मुल्यांकन द्वारा हमें प्राफ्त होता है क्योंकि फीड़एक तो मुल्यांकन के अधार पर देते हैं तो इस चीज में बताया जाता है कि फीड़एक हमारा सकारात्मक आता है यह नका तो यह सी हैं स्क्षाल वां सब्सक्रा नो सकता है लुक 2 पासे अधार बिने पूरख कर सकते हैं जयेочки करना एन और अधारम की वह प्रियोग करना है हैं कि आपी तरीकिन के द्वार्व पर पूराना है यह हमें अपाठे क्रम भी पाठ्टे क्रम पर ही आश्लिक होता है कि उन्हें किस तरीके से स्कारिय को अला है तो पाठ्टे क्रम हमारा शिक्षक का भी सहर होता inflatly और विद्धार्पुगावी इसा क्थर्टा मुल्यानकरन जया निया कि जू हमने प्रभावी है को दो लेने के बाद इस कहुर के करने जा रहे हैं वो काड़े क्रम हम इस पाठ्थे क्रम के आधार कर सही है या नहीं या हमारे लिए प्रभावी होगा या नहीं इसके बार में हम मुल्यानकर्ण से प्रभाव होकर मुल्यानकर्ण के प्रभाव हमारा फीडवेक होकर है ्यसके माध्यम से हम पूरा प्रखाव बताते हैं कि ये हमारा क्या प्रखाव का पड़ा है तो ये हैनके मुल्यांग्रण के तर्फुप अब हम पढ़एंगे पाठ्थे क्रम की विशेस्ताएं विंसे क्रम क्यूं कॉन हम अपने सैक्षे कुद्देश ये लेकर चले हैं जो कारिये हम करना चारे हैं वो कारिये हमारा पूरा हो रहा है या नहीं यह पार्ट्यक्रम की सबसे महत्कुन विशेस्ता होती है अठाट सैक्षे कुद्देशों की प्राप्ति कि हम किस तरह से हमारे सैक्षे कुद्देशों की प्राप्ति कर रहे हैं सेटिंग है अमारा सिक्षन सामग्री का निर्भारन यानि कि वही चीज जो अमुदेशनात्म प्रावुप में है कि जब हम उद्देश्यों को लेते हैं तो जब उसकी दूसरे विशेस्ता आएगी तो हम उद्देश्यों को पूरा करने के लिए कि हम सामग्रियों का चयन करेंगे कि हमें किल किल सामग्रियों की आवशक्ता करती है तो सामग्रियों की आवशक्ता हम किसके आधार पर लेते हैं पाथ्यक्रम के आधार पर उस पाथ्यक्रम के आधार पर हम हमारी सामग्रियों का चयन करते हैं जो हमारी सिक्षण अदिगम में जो हमारे काम आते हैं सीखने में सिखाने में जिस चीज का हमें प्रयोग करते हैं हम सामग्रियों का यहां कर प्रयोग करते हैं सामगरी के बाद में हम किस विधी द्वारा उसे प्रियोग में ले रहे हैं उसका भी हम जयन करते हैं हम कहते हैं कि सिक्षन में बहुत सारी हमारी विधिया होती हैं हम कहें कि अगर छोटे बच्चे को अगर हम एक व्याख्या वीदी से पढ़ाएंगे तो छोटा बच्चा उसे नहीं समझ सकता लेकिन अगर वोही चीज हम ग्याटकिन बड़े बच्चो को समझाएंगे तो वो इस वीदी का प्रयोग सुचारु रूज से करेंगे अगर हम कहें कि एक कहानी और कभीता सुना के हम छोटे बच्चों को समझा सकते हैं लेकिन वो विधी अगर हम बड़े बच्चों के लिए एपलाई करते हैं तो वो विधी हमारे लिए प्रभावी नहीं होती तो इसमें कादया कि फाट्टे क्रम इन सब छीजों का ध्यान रखता है उसमें यह विशेस्ता हुती है कि वो विधी काम में लेता है जो की बच्चों को आशको और इस छात्र के मांसिक इस्तर के अधापत विधियों का चयना करता है और उसी वांसिक सित्यू के जब विधी हम काम में लेते हैं तो विधियो के लिए हम सामगरी भी प्रयोग में लेते हैं तो यह है उसकी थार्ड विधी अपोर्ट है हमारा विश्य सामगरी का विभाजन हम देखते हैं कि हमारा जो विश्यों का चैर्ण होता है हम जब विश्व का विभाजन करते हैं तो वो विश्व का विभाजन किसके आदार करते हैं पार्थेक्रम लिए आदार करते हैं अगर हम यह कहें कि हम 10 में सब्जेक्ट लें तो वो हमारे लिए नहीं है क्योंकि वो हमारे पार्थेक्रम का इसा नहीं है अगर हम देखे हैं यहां क्लास 11 तो वहां हमारो सब्जेक्ट चाना करना हाता है और हों वमा और समय सब्रक्षी फ़ेट है, हम यह करें कि हम गणीत को हम साम éénीर कध्यन मोच भूंत कर आते हैं कि कोन-कोन सब्जेक्ट किस छेत्रा मे घती है अगर हम नहीं पड़ें एक चोटा बच्चा जहाएं कहते हैं काउंटिंग सीखता तो वो काउंटिंग कम आ जाती है गणित विशे में ना कि वो SSP में तो इसी तरी के से हम पाठी द्रम के आधार पर विशे सामगरी का और विश्यों का दोनों का चैन करते हैं हम विशे सामगरी कैसे चैन करते हैं हम ही कहते हैं कि अगर हिंदी है इंग्लिश है तो हम बच्चों को पोयम सिखा सकते हैं लेकिन क्या हम सामगरी का का कारिया होता है जिस विशे के लिए होता है वो हमारा पाठी क्रम पहले से ही निर्दारित कर देता है कि हम इतिन सामगरिय दो का इसमें चेहन कना है पिंहे आई शेक्र निर्मान की जो हमारी का सब कुझे इसपैं हम सिक्ते हैं कि हमारा शाहेरी और याक को कर दोलग पार युरिक कह दो होता है कि हम जब कर दक में आपको पहले बताई थी कि पाठ्टे सेगा में किरियाएं हमारे पाठ्टे क्रम का एक इस्सा होता है तो वो हमारे जो पाठ्टे सेगा में किरियाएं होती है वो हमारे चरित्र निर्मार में सायक होती है वो शारी किरियाएं जो हम करते हैं चाहे हो योगा करें हम भयां करें इस सारी किरिय उस पाठ्ठीक्रम के द्वारा ही वह मुझा कारिया करते भी कार्या होता है वह एक उन्हान स्फव्य स्क्रशंग होता है करते हैं जो सारा हमारे व्यक्तित कहते हैं कि हमें बोलने का हमारी शारेरी किरियाओं का हमारी मानसिक करने कि आ आ जिसें हम कहते हैं कि भ्ययक्टि का सर्मागी व्कास सर्मागी व्कास होसे के माध्यां बच्चों पूरा विकास होता है चाहु मुकी जिसको nem शारे क्मान सिख यो से कूली से बच्चों का चाहु मुकी दास होता है ड्यक्स सबस्ला अनुसनधान अभिश्कार केले कांटी कि बाती है अविश्कार कि हम जो पार्ठी क्रम बनाते हैं उसे हमें किस तरीके से हमें आगे प्रियोग में लेना है कि जो बड़ी बड़ी संस्ताइं होती हैं यह जो हमारा पार्ठी क्रम बनाती है हम रिसर्च करते हैं वह किसके अधार करते हैं हमारे पार्ठी क्रम पर पहले से उस पाठ्थेक्रम को बिना कारूफ चूरत्पक्रेंड करें कि अगर हम पोई अनुसान्दानिक कार्य कर्यें दो उसके लिए भी हमारा पाठ्थेक्रम होता है कि हमें किस स्टेप से उस कार्य को करना है तो आज के लिए जो कि यह कार्यों का बहार उठाती है और यह पाठ्थे क्रम का हमारा जो विशेष्था है वो सबसे हैट्पून विशेष्था है इसके लिए तागनास के में वणा पाठ्थे क्रम में लचिला पल कहते हैं कि जो पाठ्थे क्रम है उसकी सबसे बड़ी minimizeविशेस में रज़ार हमेशा पाठ्थे क्रम को कैसा रहना चाहिए सरल और लचिला की वो समय के अनुसार परिवर्थित हो सके साथ कि दिद्द जब तक यह नहीं होगाहमारे दिद्धा कि नहीं होगा हम यह कैने के अरुसां अविशेक्तर है परिवर्वर्टित हो फो दो वे समय समय पर हमारे परिवर्वर्टित हो सके उस काले को हमें इस तरीके से करना है, यह हम उसमें चेंजिस कर सकें, नेट्स है हमारी जीवन की आवशकता है, यह हम कहते हैं कि पाठी क्रम से हम अमारी जीवन की आवशकताओं को भी पूरा करते हैं, कैसे करते हैं, कि जो पाठी क्रम है, वो पाठी क्रम एक तरीके से हमारा पुद का झीवों को पारज़न का साधन बनता है, जैसे मैंने आपको पहले बताया, कि आज की जो सिक्षा है, वो हमें खुदको सिक्षित करने के लिए नहीं होता रहे, वो हमें ये भी सिखाती है कि हमें हमारा जीवन कैसे पुरा करना urgent किस तरीके से करना है, तो जीवन यापन करने के लिए हमारी जीवन में जो भी हमारी आवशक्ता है होती है रोटी, कब्डा, मकान, रहना, खाना जो भी हमारी प्रियाएं होती है वो सारी आवशक्ताओं को पूरा पूर्ण करता है बात ठेक रहा हूँ किस तरीके से हम जो जो सिक्षा ग्रैंड कर रहे हैं वो सिक्षा का रूप ऐसा बनाता है कि वो हमारे जीवन में आगे प्रियोग में ले सके जिससे हम कहें कि हम अमारा जीवन को पार्जन की इंकम कर सके और उसको हमारे जीवन ही अपन कर से किया हमारे जीवन की जो आउशक्ता ही है उन आउशक्तों की पूर्ती कर वाता है फिर हमारे जीवन के सभी वक्षों का अध्धन, कहते हैं कि हमारा आठ्यक्रम जो होता है, वो हमारे जीवन के सभी वक्षों का हमें अध्धन भी करवाता है, कि किस समय हमें किस चीज की आशक्ता होती है, जब हम सिक्षत होगे, तग ही हमें हमारी आशक्ताओं के बारे में ज हम समष्चा के मास्थ Happiness में उस चीज सोचते हैं कि हमित किस तरहुआ में जीवन में जह सबह दूर कर सकता है सब भख्षों नहीं अच्छे और दौरे दोनों उस अध्यया कों करवाता है самого मौने सभी और गलत दोलों का चैनल हम किसके मांद्लम से करेंगे हमारे पार्ट के क्लम के मांद्लम से नेस पैस में व्यक्ति वे वातावरन से समायोजन यानि पहले भी बताया था कि सिक्षा हमें हमारा समायोजन करना सिखाती है उसमे रहने वाले व्यक्टियों से हमे किस तरीके से समायोजन करना है संतुलन बिठाना है आपस में बेल जोल पिठाना है यह भी हमेरे पाटे क्राम सिखाते केते हैं qa पाटिक्रों हमें स्यज्जांतिक और व्यवारिक दोनों ग्यान देने की कुशिश करता है वो किसी ना किसी रूप में हमें वेवारी ज्यान भी देता है जैसे हम कहें कि हम अगर हमारी पुस्तक पढ़ते हैं तो उस पुस्तक में कुछ ऐसे तौपिक होते हैं जो हमें वेवारी ज्यान प्रेदान करते हैं तो उसमें वही चीज घैंगी व्यक्ति अब आगाना जो करना घी हमें को अंसी खता है पाथफे क्रम की कि त gegो कि अपतर होगा ही प्ढभावी जब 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 आनुबहो पूर्ण होगा जब तक हम अनुखो ग्रैंड नहीं करेंगे जो हमारा Patshikram बनाया जाता है वह अनुखो गयक्तियों द्वारा ही बनाया । हमने किते हैं विशे विशे सक्ये वह ही होते हैं जो की अनुखो शानी होते हैं तो हमारा जो Patshikram है उसकी सबसे बड़ी विश्रिस्ता है कि व्यक्ति और समाज दोनों से अनुवा प्राप्त किये हुए उतेने और हमें उन अनुवा की आधार कर हमारा पाठ्ठी क्रम दयार होता है कि किस तरीके से हमें वो पाठ्ठी क्रम पूरा करना है वारा सेक्षिक सदर जो मैंने बतना था कि रिटे बच्चों के लिए पातिक रिर्म Milo다e के लिर बंधर उसी और पातिक रिर्म और हम कहते हैं इसको कि हम primary, middle, secondary, high secondary तो यह सब हमारा विभाजन है यह इस्तर पर हमने इनका विभाजन किया है और यह हम विभाजन के सब इस्तर पर करते हैं मालसिक आधार कर कि अगर primary, secondary बच्चे हैं तो वह बिल्कुल चोटे बच्चों के श्रेनी में आता है तो गौर्बेंट उसे आधार पर हमारा पाठ्टे क्रम तयार करता है आगे जैसे जैसे हमारा इस्तर बढ़ता जाता है हमारे पाठ्टे क्रम का इस्तर भी बढ़ता हुआ चला जाता है तो उसमें ये सब चीजह का समावेश होता है विश्यासा हमारी परजान होती है कि हमारे इंगे इसे कौन सिविश्यास्ता सब्स्टे अब च from शर्च्रेह करके सकते हैं और यह कुछ हमारे गुण होते हुए उसिए ये पाठ्टी क्रम ती थे थी पहले मैंने आपको पाठ्टी इसके बार मैंने आपको विशेस्ताइं बताई इन विशेस्ताओं में की सब्सक्राइब पर सिक्षन सामगरी का विभाजन करना चरित्र निर्मान के लिए र्यक्तित विकास के लिए अनुसंदाम के अविश्तार के लिए पाठ्टेक्रम में लचिलावन के लिए और जीवन की आव्षक्ताओं के लिए आव्षक्तास संब्ञादे जीवन के सभी पथोका आध्यव WA protected के लिखेस्ताइं जो आपको पढ़ाने जारी हूँ यह आपको रिपीट कर रहे हूँ कि यह topic हामारा महिन्दुपून topic है और दोनों dus को से लिया गया है दोनों पुस्तकों का यह topic है तो इस topic को आप दोनों कुस्तक के लिए लिकारफिक जूटे ना वो नेक्स्ट जो हमारा होगा पाठ्टे करम कर टॉपिक अभी हमारा आगे है तो यह टॉपिक में इसके आगे की जो बिंदू है वो हमें आगे की वीडियो में बताऊंगी धन्यवार